हे दोस्तों welcome to my all new podcast on A S P. तो आज जो टॉपिक हम लोग लेने वाले हैं वो है अपने ब्रेन को ऑप्टिमल परफॉर्म कैसे कराएँ और उसको हम लोग कैसे यूज़ कर पाएँ अलग अलग फील्ड में। फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कोई हैबिट नया सीख रहे हो या फिर आ, अपने बेसिक नीड्स, डेली नीड जैसे अच्छे मार्क्स स्कोर करने के लिए आपको ये ब्रेन का हैक सीखना है। तो दोस्तों आज हम लोग बस यही देखने वाले हैं कि साइकोलॉजी में ऐसे बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स हैं जो हम लोग अपने एवरी डे लाइफ में यूज़ करें तो हम लोग अपने ब्रेन को बहुत अच्छी तरह कंट्रोल कर सकते हैं और एक सुपर ह्यूमन बन सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो ये देखिए कि हम सबको ऐसा मन करता है कि बहुत सारी बुक्स पढ़ें, बट ऐसे बहुत कम ही लोग होते हैं जिनको वो याद रह पाता है और जब ज़रूरत पड़ती है तो वो नॉलेज को यूज़ कर पाते हैं। बट हमारा दिमाग ये कहता है कि जब भी हम लोग कोई नई चीज़ सीखते हैं तो हमारे पास दो चॉइसेस होती हैं, या तो हम उसे कैशे मेमोरी अपने दिमाग की उसमें रखें और थोड़ी देर बाद भूल जाएं, बस टाइम पास के लिए वो सीखें, या फिर उसको परमानेंट कर लें अपने दिमाग के मेमोरी में। तो दोस्तों हमारा दिमाग बेसिकली कुछ ही इन्फॉर्मेशन प्रोसेस कर पाता है। ऐसे नहीं कि आप एक फ़ाइल का डंप डाल दो और पूरा याद हो जाएगा। अगर लाइन लाइन से एक एक पेज करके आप पढ़ोगे तभी आपको याद हो पाएगा। तो सबसे पहले रिसर्चर्स ये बोलते हैं कि अगर आप उस इन्फॉर्मेशन को पीसेस में डिवाइड कर दो, कि जैसे कि एक बुक पढ़ने से अच्छा उसको दस चैप्टर में डिवाइड कर दो और उन चैप्टर्स को कंप्लीट करो, या फिर उन चैप्टर्स को भी फर्दर डिवाइड कर दो, तो आपका दिमाग बहुत अच्छा प्रोसेस कर पाएगा। और जब भी आप किसी बुक को पढ़ो, उसको पढ़ने से पहले पहले ये देखो कि उस बुक का कंटेक्स्ट क्या है, ऑथर ने उस बुक को कौन से कंटेक्स्ट में लिखा है, ऑथर हमें समझाना क्या चाहते हैं उस बुक को लिख के। जब ये दोनों चीज़ें आपकी कंफर्म हो जाएं तो चैप्टर पे जंप्स करो। जब एक चैप्टर कंप्लीट हो जाए तो दूसरे चैप्टर पे जाओ। बट ये ध्यान ज़रूर रखिए कि एक चैप्टर कंप्लीट हो जाना चाहिए और एकदम सिंपल लैंग्वेज में आपको समझ में आ जाना चाहिए, तभी जाके आप दूसरे चैप्टर पे जंप करो। और जब सारे चैप्टर्स कंप्लीट हो जाए तो सारे चैप्टर्स को आप अपने दिमाग में उनका एक प्रीव्यू देखो, सारे चैप्टर्स को कनेक्ट करने की कोशिश करो। और अगर आप ऐसे याद करोगे तो आपको बहुत अच्छी तरह याद हो जाएगा और आपके दिमाग में भी ये इन्फॉर्मेशन बहुत सालों तक रहेगी। और बात हुई रिवीजन की, कि जो हमने पढ़ा है उसको रिवाइज़ कैसे करें, तो दोस्तों सबसे बेस्ट तरीका जो मैंने भी एक सेमिनार में जाना था वो ये कहता है कि मान लो अभी आपने कुछ पढ़ा तो एक घंटे बाद उस चीज़ को रिवाइज़ करो। अब एक घंटे बाद के बाद उसको एक दिन बाद रिवाइज़ करो, ऐसे ही एक वीक बाद, एक महीने बाद और एक साल बाद। अगर इस तरह से आप रिवाइज़ करोगे तो आप अपनी पढ़ी हुई चीज़ कभी भी नहीं भूलोगे। और जो एक साल बाद वाला रिवीजन होगा उसके बाद वो चीज़ आपके दिमाग में परमानेंट हो जाएगी।
और दोस्तों, रिचर्ड फेनमैन जो फिज़िक्स के बहुत बड़े प्रोफेसर हैं, अगर आप गूगल करोगे तो आप उनके कितने पेपर्स देख सकोगे। सो, उनका एक फेमस फिनमैन टेक्निक भी होगा जो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो इसके बारे में डिटेल में जाने के लिए, या फिर गूगल कर सकते हो। तो फिनमैन ये बताते हैं अपने स्टूडेंट्स को कि जब भी कोई हार्ड टॉपिक होता है तो सबसे पहले एक पेपर लो और उस टॉपिक को ऐसा लिखो, समरी ऐसा लिखो कि जैसे तुम किसी बच्चे को समझा रहे हो या फिर दस लोगों को समझा रहे हो। अगर तुम नहीं लिख पा रहे हो तो इसका मतलब यही है कि तुमको वो टॉपिक बिल्कुल भी समझ में नहीं आया है। इसीलिए बुक को फिर से पढ़ो, उसको सिंपल करने की कोशिश करो, फिर से लिख के देखो जैसे तुम लोगों को समझा रहे हो। अगर तब समझ में आया तब ये मानो कि तुम्हें वो टॉपिक अच्छी तरह समझ में आ गया है। और दोस्तों, ऐसा बहुत बार होता है हमारे पास कि अगर हम लोग बुक्स के जो कॉन्सेप्ट होते हैं वो हम समझ नहीं पाते हैं। तो दोस्तों, साइंस ये बोलता है कि जब भी आप हार्ड से हार्ड कॉन्सेप्ट्स को अपने रियल लाइफ एग्जांपल्स के साथ कनेक्ट कर दोगे, जैसे अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ या फिर अपने फैमिली के साथ, वो चीज़ें आपको जल्दी याद हो जाती हैं। फॉर एग्जांपल, एक केमिस्ट्री का मैं एग्जांपल देता हूँ। जैसे दो कंपाउंड हैं जो कभी भी रिएक्ट नहीं करते, सो उनके नाम याद करने से अच्छा अपने दोस्तों को उनकी जगह रिप्लेस कर दो जिनमें कभी भी नहीं बनती। अगर आप ऐसा करोगे तो उन कंपाउंड का नाम सोचते ही वो दोस्तों के नाम याद आ जाएंगे, तब वो कंपाउंड भी अपने आप ही आपको याद हो जाएगा। दोस्तों, साइकोलॉजिस्ट इस चीज़ को बोलते हैं सेल्फ रेफरेंस इफ़ेक्ट। और अगर आप ऐसा याद करोगे तो प्रॉबिलिटी ये है कि आपको वो ज़्यादा देर तक याद रहेगा। और दोस्तों, ये भी मायने रखता है कि हम कितने देर कंसंट्रेशन में बैठ पाते हैं। जैसे स्टडीज़ बोलती हैं कि 45 टू 1 आवर ही हमारा दिमाग एक बार कंसंट्रेशन कर पाता है। इसीलिए सारे पीरियड और लेक्चर्स कॉलेजेस और स्कूल में 45 टू 1 एक घंटे के ही होते हैं। और दोस्तों, जब भी एक घंटा हो जाए तो 10 मिनट का ब्रेक ले लो। उसमें ये देखो कि आपके दिमाग को रिवाइज़ कराओ कि आपने एक घंटे में क्या-क्या पढ़ा। उसके बाद आप फिर से एक घंटे के लिए शुरू कर सकते हो। जैसे कि आप तीन घंटे बैठने वाले हो तो तीन घंटे को तीन बैच में डिवाइड कर दो और हर बैच में, हर बैच के बाद दस मिनट का ब्रेक ले लो, ताकि आपको पिछले घंटे का पढ़ने का टाइम भी मिले, रिवाइज़ करने का टाइम मिले, सॉरी, और अगले घंटे अगले टॉपिक को आप अपने दिमाग को ये तैयार कर दो कि आप क्या पढ़ने वाले हो आगे। तो इसलिए जब आप इन्फॉर्मेशन को डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे तो आपका दिमाग बहुत जल्दी जल्दी उसको प्रोसेस कर सकता है। और दोस्तों, कॉग्निटिव साइकोलॉजिस्ट ये भी बोलते हैं कि हमारा दिमाग सीरियल प्रोसेसिंग के लिए बना है। कंप्यूटर्स में जैसे आप देखोगे कि गूगल क्रोम में जब आप बहुत ज़्यादा टैब ओपन कर देते हो तो कंप्यूटर पे अपने आप ही लोड आना शुरू हो जाता है, आपका कंप्यूटर हैंग होना शुरू हो जाता है। वैसे ही अगर आप दिमाग को भी मल्टी प्रोसेसिंग करोगे तो आपके दिमाग पे भी अपने आप लोड आना शुरू हो जाएगा और तब आप कंसंट्रेट बिल्कुल भी नहीं कर पाओगे। इसलिए सीरियल प्रोसेसिंग कीजिए, एक बार पे सिर्फ एक टॉपिक पे ध्यान दीजिए और जब वो हो जाता है तो सेकंड टॉपिक पे जंप कीजिए। इसको बोलते हैं सीरियल प्रोसेसिंग। दोस्तों, क्या आपको ये पता है कि जब आप पढ़ने बैठते हो तो बैकग्राउंड में जो डोमिनेंट कलर होता है उसका भी बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट इन्फ्लुएंस आपके दिमाग पे पड़ता है। वो आपका बिहेवियर और मूड को भी चेंज कर सकता है, उस कलर में ऐसी पावर होती है। और दोस्तों, एक्सपेरिमेंट्स और स्टडीज़ भी यही बताते हैं कि अगर आपके बैकग्राउंड में ब्लू कलर हो या फिर उसके कोई शेड्स हो तो आपका वो मेंटल क्लैरिटी, कंसंट्रेशन या फिर आपका प्रोडक्टिविटी तक बढ़ा सकते हैं। सो जब भी आप पढ़ने बैठो तो ये देखो कि अगर आपके घर में कोई ब्लू दीवार है तो उसके साइड फेस करके बैठ सकते हो। अगर वो नहीं है तो कोई फ्रेम ले सकते हो जिस पे ब्लू कलर की पेंटिंग हो, नहीं तो कोई ब्लू कलर का कोई ऑब्जेक्ट अपने टेबल पे रख सकते हो, नहीं तो आप ब्लू हाइलाइटर तक यूज़ कर सकते हो हाईलाइट करते समय जब भी आप पढ़ने बैठो। तो दोस्तों, 1938 में famous psychologist B F Skinner ने एक रिसर्च पब्लिश की थी जो ये बोलती है कि किसी भी चीज़ के होने की प्रोबेबिलिटी तब बढ़ जाती है जब उससे कोई पॉजिटिव आउटकम मिलता है। जैसे कि आप टेस्ट की तैयारी कर रहे हो और आपको पता है कि टेस्ट का जब रिजल्ट आएगा तो आपको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे, तो प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है, तो आपको कोई एक्सटर्नल motivation की ज़रूरत नहीं पड़ती है। या फिर आपका कोई फेमस वीडियो देखने वाले हो, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है वो, सो उसको देखने के लिए आपको कोई एक्सटर्नल motivation की ज़रूरत नहीं है जो आपको बोलेगी कि वो वीडियो देखो। उसका इंटरेस्ट या सस्पेंस ही इतना अच्छा है कि आप अपने आप देखने लग जाते हो। मगर दोस्तों, आजकल हमारा कंसंट्रेशन बहुत बेकार होता जा रहा है पहले के मुकाबले, और इसका प्रॉब्लम है मोबाइल फ़ोन्स और ऑनलाइन स्ट्रीमिंग सर्विसेज जो हमारे फिंगर टिप्स पे अवेलेबल है। दोस्तों, डोपामिन एक हार्मोन होता है जो हमें फील गुड कराता है, हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ाता है, हमें बहुत अच्छा लगने वाली फीलिंग आ जाती है। और जब भी आप बोर होते हो तो अभी आप मोबाइल खोलते हो, अपना व्हाट्सएप पे मैसेज चेक करते हो या फिर यूट्यूब पे कभी भी वीडियो देख लेते हो, तो आपको कोई motivation नहीं मिलता है। आप हमेशा ही अच्छा जब फील करोगे तो आपको motivation कहाँ मिलेगा और हार्ड वर्क करने के लिए। तो दोस्तों, इस चीज़ को अगर आप कंट्रोल करो और एज ए रिवॉर्ड की तरह यूज़ करो, जैसे कि जब तक आपका आपका काम कंप्लीट नहीं होगा तब तक आप मोबाइल नहीं छुओगे, जब आप जब तक आपका आज का टास्क कंप्लीट नहीं होगा तब तक आप रात को वो वीडियो नहीं देखोगे, तो ये एक बहुत अच्छा motivation का काम कर सकता है। तो इस चीज़ों का भी ध्यान रख सकते हैं हम लोग। और दोस्तों, एक और स्टडी ये बताती है कि ज़रूरी नहीं है कि सब इंसान का पढ़ने का स्टाइल सेम टू सेम हो। किसी को अकेले पढ़ना पसंद हो सकता है, किसी को ग्रुप में पढ़ना पसंद हो सकता है, किसी को ग्राफ्स या फिर ड्राइंग बना के पढ़ना पसंद हो सकता है, या फिर किसी को ऑनलाइन वीडियो स्ट्रीम करके पढ़ना पसंद हो सकता है। सो आपको भी अपने पढ़ने के स्टाइल से एक्सपेरिमेंट करते रहने चाहिए अगर आपको अब तक अपना पढ़ने का स्टाइल पता नहीं चला है तो। और एक्सपेरिमेंट करते रहिए जब तक आपको अपना फेवरेट पढ़ने का स्टाइल पता नहीं चल जाता, क्योंकि आखिर में हम लोग अपना प्रोडक्टिविटी के लिए ही काम कर रहे हैं और जिसमें प्रोडक्टिविटी है उसको आपको एक्सपीरियंस करना है और उसी को ही बेस्ट प्रैक्टिस में लेके आना है। और दोस्तों, आप भले कितना भी पढ़ लो या फिर कितने घंटे बैठ लो, मगर आपका अगर हैप्पीनेस लेवल और स्लीप लेवल बिल्कुल भी अच्छा नहीं है तो आपका बिल्कुल भी ध्यान नहीं लगेगा उस काम को करने में। आप फिज़िकली और मेंटली दोनों एग्जॉस्टेड रहोगे हमेशा। सो दोस्तों, मैं आपको ये बोलूँगा कि आप एक्सरसाइज को लेके आइए अपने डेली रूटीन में और सात से आठ घंटे की नींद पक्का लें और योगा कीजिए, मेडिटेशन कीजिए आपको फिज़िकली और मेंटली स्ट्रांग बनाने के लिए। सो दोस्तों, एंड में जाते जाते मैं थोड़ी चीटिंग की बात करना चाहूँगा यहाँ पे कि अगर आपको कोई भी चीज़ इतनी जल्दी याद नहीं हो पाती तो साइंस बोलता है कि अगर हम कुछ बेवरेजेस को अपने डेली यूज़ में लेके आएँ तो हमारे ब्रेन की एफिशिएंसी टू एक्स या फिर थ्री एक्स बढ़ा देगा। दोस्तों, वो बेवरेजेस हैं जैसे ग्रीन टी, चॉकलेट मिल्क, नहीं तो ब्लैक कॉफ़ी। दोस्तों, अगर आपको लेज़र फोकस अटेंशन के लिए पढ़ना है तो आप ब्लैक कॉफ़ी ले सकते हो, वो हमारा ब्रेन को एकदम शार्प कर देगा। और अगर आपको कोई इम्पोर्टेंट पार्ट पढ़ना है या एकदम साइलेंस चाहिए जो आपको सीधा लाइन टू लाइन पढ़ना है, किसी का डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए और एक बार में ही चाहिए कि समझ में आ जाए, तो आप ब्लैक कॉफ़ी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको कुछ क्रिएटिव पढ़ना है या फिर क्रिएटिव सोचना है, उस समय अगर आप ग्रीन टी लोगे तो वो आपके लिए सबसे बेस्ट हो सकता है। तो दोस्तों, साइंस के साथ साथ अगर हम लोग पढ़ाई को मिक्स कर लें, कुछ साइकोलॉजी टिप्स एंड ट्रिक्स को अपने डेली यूज़ में लेके आएँ, तो डेफिनेटली हमारे परफॉर्मेंस को बूस्ट करने में मदद कर सकती है। तो दोस्तों, यही था आज के podcast में। आ, मैं मिलता हूँ आपको मेरे नए podcast में। तब तक के लिए शुभ रात्रि। जब भी आप ये वीडियो देख रहे हो, good night, good morning, good afternoon. मैं मिलता हूँ आपको नए podcast में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.